हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो आज हम लेकर आए हैं 2023 में 26 या 27 नवंबर कार्तिक पूर्णिमा कब है, जाने शुभ मुहूर्त और महत्व और पूजन विधि भी जानिएगा। तो चलिए वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। 2023 पंचांग के अनुसार हर साल कार्तिक माह की पूर्णिमा तिथि को कार्तिक पूर्णिमा मनाया जाता है, लेकिन इस साल कार्तिक पूर्णिमा की सही डेट को लेकर लोगों में असमंजस की स्थिति बनी हुई है। हिंदू धर्म में हर साल कार्तिक माह शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को कार्तिक पूर्णिमा मनाया जाता है। धार्मिक मान्यता है कि इस दिन पवित्र नदी में स्नान से व्यक्ति के सभी पाप दूर हो जाते हैं। इस शुभ मौके पर स्नान दान के कार्यों से जातक को अच्छे फलों की प्राप्ति होती है और भगवान विष्णु जी की कृपा बनी रहती है। कार्तिक पूर्णिमा को त्रिपुरारी पूर्णिमा भी कहा जाता है। आइए जानते हैं साल 2023 में कार्तिक पूर्णिमा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और महत्व क्या है। तो आइए जानते हैं कब कार्तिक पूर्णिमा है। पंचांग के अनुसार कार्तिक माह की पूर्णिमा तिथि का आरंभ 26 नवंबर 2023 को दोपहर तीन बजकर फिफ्टी थ्री यानी कि तिरपन मिनट पर होगा और 27 नवंबर को दोपहर दो बजकर फोर्टी फाइव मिनट यानी कि पैंतालीस मिनट पर समाप्त होगा। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार इस साल 27 नवंबर 2023 को कार्तिक पूर्णिमा मनाया जाएगा। इस साल कार्तिक पूर्णिमा पर सर्वार्थ सिद्धि योग और शिव योग बन रहा है। इस दौरान धर्म कर्म के कार्यों से जातकों को दुगना शुभ फल मिलेगा। तो अब हम जानेंगे कार्तिक पूर्णिमा पर स्नान दान का शुभ मुहूर्त। तो ब्रह्म मुहूर्त 27 नवंबर 2023 को पाँच बजकर पाँच एम से पाँच उनसठ एम तथा अभिजीत मुहूर्त 27 नवंबर 2023 को ग्यारह सैंतालीस एम से बारह तीस पी एम है। धार्मिक मान्यता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन पवित्र नदी में स्नान करने से जातक के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी की कृपा भी साल भर भक्तों पर बनी रहती है। इस दिन दान पुण्य के कार्यों में सुख सौभाग्य में वृद्धि होती है और जीवन खुशहाली में व्यतीत होता है। कार्तिक पूर्णिमा की पूजा विधि क्या है? कार्तिक पूर्णिमा के दिन सूर्योदय से पहले उठें, इसके बाद पवित्र नदी में स्नान करने जाएं या घर पर ही पानी में गंगा जल डालकर स्नान कर लें।
स्नान आदि करने के बाद मंदिर में दीपक प्रज्वलित करें और माता लक्ष्मी और विष्णु जी की पूजा करें। माँ लक्ष्मी और विष्णु जी को फल, फूल, धूप, दीप और नैवेद्य अर्पित करें। इसके बाद माँ लक्ष्मी और विष्णु जी समेत सभी देवी देवताओं की आरती उतारें। और एक चीज़ और है जो कि हमेशा गलतियाँ हर महिलाएँ हों या फिर पुरुष हो ज़रूर करती हैं। गंगा जल में जब भी स्नान करें तो मन को धोएँ, ना कि शैम्पू साबुन लगाकर बाल और शरीर का मैल छुड़ाएँ। इसलिए जब भी हम गंगा स्नान करने जाएं तो उससे एक दिन पहले ही आप माथा धोकर स्नान कर लें। इसके बाद ही हम गंगा जल में स्नान करें दूसरे दिन। तो इस तरह से करने से हमारे पाप तो धुल जाते हैं, मन के मैल भी चले जाते हैं। अगर हम गलती करते हैं गंगा स्नान में शैम्पू या साबुन से स्नान करते हैं तो हमारे पाप और लगते हैं और हमारे मन के अंदर अंदर से कड़वाहट बिल्कुल भी नहीं जाते हैं। तो जब भी स्नान करें तो सच्चे मन से स्नान करें और माता से मांगे, पूर्ण जरूर होता है। तो मिलते हैं दोस्तों एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए अलविदा।